नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे और मैं हूं सौरभ। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप intraday trading कैसे कर सकते हैं। अब मैंने आपको पिछले videos में दोस्तों बताया था, मैंने दो वीडियो में पहले बना चुका हूं कि कैसे आप कोई भी स्टॉक सेल कर सकते हैं और कैसे दोस्तों आप ग्रो एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि मैं आपको एक डेडिकेटेड वीडियो बताऊंगा डिटेल में कि जिसमें आप इन, इन जो है intraday trading करना सीख सकते हैं। तो यही दोस्तों वो वीडियो है। अगर आपको जानना है कि आप intraday trading कैसे कर सकते हैं तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। एंड गाइज एक और चीज आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे अगर आप बहुत ही ज्यादा बिगनर हैं, अभी आप न्यू न्यू हो, बहुत ही जो है लेटेस्ट आए हुए हैं ट्रेडिंग में या फिर यहाँ पे शेयर मार्केट में, तब आपके लिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है कि आपको हर एक वर्ड, हर एक जो है मैं आपको चीज बताऊंगा उसको ध्यान से देखना है और समझना है। क्योंकि गाइस जिसको अगर थोड़ा दिन हो गया है उसको तो एक्सपीरियंस हो गया होगा, जैसे दो तीन साल अगर हो गया तो वो तो उसका एक्सपीरियंस हो गया होगा। बट अगर आपको दस पंद्रह बीस दिन, एक महीने दो महीने पहले आप आए हैं तो आपको हर एक चीज जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि intraday trading करके आप कितना ज्यादा प्रॉफिट कर सकते हैं और कितना ज्यादा आपको लॉस भी हो सकता है, वो सारा कुछ आपको डिटेल में बताऊंगा। पर्सनली मैंने किया हुआ है तो मैं अपना जो एक्सपीरियंस है वो आपके सभी आप सभी लोगों के साथ साझा करूंगा। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। एंड गाइज आपको सारा कुछ बताने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन पे भी प्रेस कर लीजिएगा। अब चलिए आपको बताता हूं कि कैसे जो है आप intraday trading कर सकते हैं एंड मैं आपको ग्रो एप्लीकेशन में करके दिखाने वाला हूं। अब गाइज आपको दो एक कंफ्यूजन होता होगा। पहला तो गाइज इंट्राडे जो वर्ड है, ये इंट्राडे आप हर चीज में कर सकते हैं। हर चीज का मतलब ये है कि आप स्टॉक्स में मतलब शेयर्स में कर सकते हैं। कोई कंपनी का अगर आप सिर्फ एक दो शेयर खरीदना चाहते हैं और उसमें आप इंट्राडे करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। एंड साथ ही साथ आप ऑप्शन ट्रेडिंग में भी इंट्राडे कर सकते हैं। गाइज मुझे पता है कि आपको बहुत ही कंफ्यूजन लग रहा होगा कि यार मैं क्या बोल रहा हूँ, बट चलिए मैं आपको प्रैक्टिकल तरीके से समझाता हूँ। तो गाइज सबसे पहले जो मैंने आपको बोला कि कोई भी जो है स्टॉक मतलब कोई भी कंपनी के स्टॉक में आप इंट्राडे कर सकते हैं। तो एग्जांपल के लिए मैं एक कोई जो है स्टॉक को यहाँ पे कोई कंपनी को सिलेक्ट करता हूँ, जैसे कि यहाँ पे है टाटा स्टील, मैं इसको इस तरह से सिलेक्ट करता हूँ। अब गाइज इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसका जो प्राइस है वो अभी चल रहा है यहाँ पे एक सौ तिरपन रुपया नब्बे पैसा, पचासी पैसा, पंचानवे पैसा, इस तरह से करके यहाँ पे चल रहा है। एंड उसके बाद यहाँ पे गाइज अगर ये तो हो गया स्टॉक वाला, बाय पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप इसको जो है परचेज कर सकते हैं, मतलब बाय कर सकते हैं एंड सेल कर सकते हैं। अब अगर आप ऊपर में देखते हैं तो यहाँ पे एक तरफ है डिलीवरी का ऑप्शन, दूसरा तरफ है इंट्राडे का ऑप्शन। और मैंने आपको पिछला वीडियो में बताया था कि जो डिलीवरी होता है गाइज ये होता है कि आपको अगर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखना है तो आप इस ऑप्शन में सेलेक्ट करें, आपको सेलेक्ट करना है और नीचे बाय पे आप क्लिक करेंगे तो वो लॉन्ग टर्म के लिए परचेज हो जाएगा। मतलब कि आप जितना दिन चाहें उतना दिन इसको आप होल्ड करके रख सकते हैं। और अगर आप जो है चाहते हैं यार मैं सिर्फ आज ही खरीदूं आज ही बेच दूं, मतलब शॉर्ट टाइम के लिए खरीदूं, तो उसके लिए आपको इंट्राडे सेलेक्ट करना पड़ेगा। जी हाँ, और गाइज अगर आप इंट्राडे सेलेक्ट करके यहाँ पे परचेज कर लेते हैं तो क्या होगा, जो मतलब आपको जैसे कि पता होगा कि साढ़े तीन बजे मार्केट जो है क्लोज हो जाती है। तो गाइज यहाँ पे इंट्राडे सेलेक्ट करके अगर आपने परचेज किया है तो तीन बज के बीस मिनट में आपका जो ये स्टॉक है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे सेल हो जाएगा। मतलब कि इंट्राडे का मतलब होता है सिर्फ एक दिन, मतलब जिस नौ बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के तीस मिनट के बीच के बीच में ही आपको उसको परचेज भी करना है और सेल भी कर देना है, मतलब बाय एंड सेल कर लेना है। अगर आप खुद से करते हैं तो मतलब खुद से तो करना ही चाहिए गाइज। अगर आप खुद से नहीं करते हैं, कभी-कभी अगर आप भूल जाते हैं तो वो ऑटोमेटिक सेल हो जाता है, लेकिन उसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्ज भी लग जाता है। तो इसीलिए मैंने आपको बोला कि इंट्राडे जानने के लिए, इंट्राडे में ट्रेडिंग करने के लिए सबसे पहले आपको हर एक वर्ड को समझना पड़ेगा, जो कि मैं आपको, आपको इस वीडियो में बताऊंगा या फिर बोलूंगा। तो ये हो गया इंट्राडे कि आपको एक ही दिन में बाय करना है और एक ही दिन के अंदर आपको उसको सेल करके निकल जाना है। तो ये दोस्तों है यहाँ पे स्टॉक्स में। जी हाँ, मतलब मैंने आपको टाटा स्टील का स्टॉक दिखाया, ये स्टॉक में आप कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं यार मैं इसको जो है, आपने एक वर्ड जरूर से सुना होगा ऑप्शन ट्रेडिंग। तो ये ऑप्शन ट्रेडिंग क्या होता है, मैं एफ एंड ओ क्लिक करता हूँ, यही ऑप्शन ट्रेडिंग होता है। एंड गाइस ऑप्शन ट्रेडिंग का मतलब ये है कि आप अलग-अलग इंडेक्स में जाके भी जो है इंट्राडे कर सकते हैं। अब इंडेक्स क्या होता है, तो गाइस इंडेक्स वो होता है जिस इंडेक्स के अंदर आपको ग्रुप्स में जो है कंपनीज के शेयर मिलते हैं। जैसे ही आपने निफ्टी फिफ्टी का नाम सुना होगा, Nifty fifty, bank Nifty, mid cap Nifty, तो इस तरह से आपको मिलता होगा सेंसेक्स आपने सुना होगा। तो गाइस ये होते हैं इंडेक्स, और इन इंडेक्स के अंदर आपको जो है कंपनीज, मतलब फिफ्टी कंपनीज, हंड्रेड कंपनीज, इस तरह से कंपनीज मिलते हैं। एंड आप एक साथ ही इन सभी कंपनीज का जो शेयर है उसको बाय कर सकते हैं, और वो भी गाइज आप उसके अंदर भी इंट्राडे कर सकते हैं। तो चलिए आपको सारा कंफ्यूजन दूर करता हूं। तो यहाँ पे गाइज मैं क्लिक करता हूं निफ्टी पे। मैं मतलब अभी आपको ये परचेस करके तो नहीं दिखाऊंगा, ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप ऑप्शन ट्रेडिंग के अंदर इंट्राडे कैसे कर सकते हैं। आज का मेरा जो टॉपिक है वो है स्टॉक्स के अंदर आप इंट्राडे कैसे कर सकते हैं, और मैं इसलिए ये चीज बता रहा हूँ बीच में ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि बहुत सारे भाई कंफ्यूज हो जाएंगे, मुझे पता है, क्योंकि मैं भी जब स्टार्टिंग में आया था तो मैं भी कंफ्यूज हो जाता था। तो यहाँ पे दोनों चीजों के अंदर आप इंट्राडे कर सकते हैं, पहला स्टॉक एंड दूसरा जो है यहाँ पे ऑप्शन ट्रेडिंग। स्टॉक में आप सिर्फ एक कंपनी का स्टॉक खरीद सकते हैं, और जो है फ्यूचर एंड ऑप्शन मतलब ऑप्शन ट्रेडिंग में आप मल्टीपल कंपनी का जो ग्रुप होता है उसको एक साथ ही जो है परचेज कर सकते हैं। तो ये आई होप करता हूँ कि ये इतना आपको जो है कंप्लीट जो कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। अब गाइज आप यहाँ पे सपोज कीजिए कोई भी एक ये स्ट्राइक प्राइस है, ये भी अभी आपको समझ नहीं आएगा, मैं आपको समझाने के लिए सिर्फ इसको दिखाने के लिए मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। मैं इस पे क्लिक करके एक बार बाय पे क्लिक करता हूँ। अब गाइज यहाँ पे देख सकते हैं आपको ये जो इंटरफेस थोड़ा सा देखा देखा लग रहा होगा। मैंने जो अभी आपको दिखाया था स्टॉक में, उसमें भी आपको डिलीवरी एंड इंट्राडे का जो है बटन मिल रहा होगा, और यहाँ पे भी सेम यहाँ पे जो है आपको दिख रहा होगा। बट गाइज आपको उसमें अगर और इसमें अगर आप यहाँ पे डिफरेंस देखें तो बहुत ही ज्यादा डिफरेंस है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जो इसका जो प्राइस चल रहा है वो एक सौ के लगभग यहाँ पे चल रहा है। एंड गाइज अगर आप चाहते हैं यार मैं एक क्वांटिटी खरीदूं तो आप जो है यहाँ पे ऑप्शन ट्रेडिंग में एक क्वांटिटी नहीं खरीद सकते। मैंने आपको जैसे कि बोला कि यहाँ पे आप ग्रुप में जो है क्वांटिटी खरीद सकते हैं। जैसे कि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 50 कंपनीज यहाँ पे दोस्तों इस जो है निफ्टी 50 के अंदर है और 50 कंपनी है, मतलब कि आपको पचासों कंपनी का एक एक स्टॉक को खरीदना ही पड़ेगा, मतलब एक एक शेयर खरीदना ही पड़ेगा, तभी आप जो है ऑप्शन ट्रेडिंग के अंदर इंट्राडे कर सकते हैं। इसीलिए गाइज मैंने आपको बोला कि मैं आपको ऑप्शन ट्रेडिंग का इंट्राडे नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा डिटेल में। आज मैं आपको सिर्फ और सिर्फ स्टॉक में कैसे इंट्राडे कर सकते हैं वो बताऊंगा। तो इतना कंफ्यूजन दूर हो गया होगा कि स्टार्टिंग में अगर आप न्यू न्यू हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ स्टॉक में इंट्राडे करना है, आपको ऑप्शन ट्रेडिंग में नहीं जाना है, क्योंकि गाइज उसमें मतलब बहुत ही ज्यादा कुछ आपको सीखने की अभी जरूरत है जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सिखाऊंगा। तो चलिए इतना कंफ्यूजन दूर हो गया। अब मैं बैक जाता हूं और आपको स्टॉक्स में कैसे आप इंट्राडे कर सकते हैं वो चलिए लाइव करके दिखाता हूं। तो मैंने आपको बताया था कि मैं कोई भी यहाँ पे रैंडम सा एक जो है सिलेक्ट करूंगा स्टॉक, जो कि यहाँ पे वो सिर्फ आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। अब आप रिसर्च करें कि आपको किसमें इंट्राडे करना है एंड सिर्फ एक हेल्प मैं आपका कर सकता हूँ। गाइज आप ऐसा ही जो है स्टॉक में इंट्राडे करें जिसमें वॉलेटिलिटी ज्यादा हो। वॉलेटिलिटी का मतलब क्या होता है चलिए वो भी बताता हूँ। यहाँ पे गाइज मैंने इस पे क्लिक किया एक शेयर पे और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ से मार्केट आज स्टार्ट हुआ ऊपर में और यहाँ से नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर। तो यहाँ पे ये जो ऊपर नीचे होता है बार बार, इसको ही वॉलेटिलिटी बोलते हैं। अगर गाइस कोई भी ऐसा शेयर है जो यहाँ से स्टार्ट हुआ और ऐसे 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 सिर्फ बस एक ही लाइन में चल रहा है तो इसमें ज्यादा वॉलेटिलिटी नहीं है और इसमें अगर आप इंट्राडे करते हैं तो आपको लॉस होने का चांस ज्यादा रहता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है, आपको ऐसे ही शेयर में इंट्राडे करना है जिसका जो वॉलेटिलिटी हो वो ज्यादा हो, मतलब वो बहुत ही ज्यादा ऊपर भी चल जाए और बहुत ज्यादा नीचे भी आ जाए। तो इस तरह वाला में अगर आप करेंगे तो इसमें आपका प्रॉफिट ही होगा और लॉस होने का जो चांस है वो बहुत ही कम रहेगा। जो कि यहाँ पे मैं टाटा स्टील का आपको एग्जाम्पल के लिए दिखा रहा हूँ। अगर मैं नीचे करूंगा तो देख सकते हैं इसका गाइस जो मतलब आज लोएस्ट प्राइस था वो था एक सौ तिरपन रुपया बीस पैसा। यहाँ पे मैं अगर आपको दिखाऊं एक सौ तिरपन रुपया बीस पैसा, और जो हाईएस्ट प्राइस गया वो एक सौ अंठावन रुपया नब्बे पैसा, मतलब लगभग लगभग छह रुपया यहाँ पे इसका जो ऊपर नीचे इसका वॉलेटिलिटी चल रहा है, मतलब इसमें हम इंट्राडे कर सकते हैं। अब गाइस इस तरह का ऑप्शन तो आपको यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस तो मिलता ही है। अब आपको इंट्राडे करने के लिए सबसे पहले आपको बाय करना पड़ेगा स्टॉक। तो गाइस आपको नीचे जो बाय का बटन मिलता है सिंपल सा आपको इस पे क्लिक करना है। अब गाइज यहाँ पे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि आप कोई भी स्टॉक जो है बाय कैसे कर सकते हैं लॉन्ग लॉन्ग टर्म के लिए, और जो है लॉन्ग टर्म में अगर आप कोई भी शेयर को बाय करेंगे तो उसका प्राइस जितना होगा उससे आपको थोड़ा ज्यादा ही लगेगा, क्योंकि उसमें चार्ज भी लगता है। जैसे अगर एक है और मैं यहाँ पे डिलीवरी सेलेक्ट करके अगर यहाँ पे मैं एक शेयर टाइप करूं तो आप यहाँ पे नीचे प्राइस देख सकते हैं गाइज, यहाँ पे आपको एक सौ पचपन रुपया देना पड़ेगा, मतलब कि एक रुपया लगभग आपको ज्यादा लगेगा जो कि चार्ज लगता है। बट वहीं गाइज अगर मैं इंट्राडे सेलेक्ट करूं और इंट्राडे सेलेक्ट करने के बाद एक यहाँ पे मैंने एक स्टॉक डाला तो यहाँ पे आप प्राइस अभी देख सकते हैं, इसका जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ थर्टी वन रुपीज है। जी हाँ, सिर्फ और सिर्फ इकतीस रुपया, और डिलीवरी में था उस टाइम पे था एक सौ पचपन रुपया। तो ये क्यों होता है गाइज, यहाँ पे जब आप इंट्राडे करते हैं, मतलब कि आप एक ही दिन में खरीदे उसको एक ही दिन में आपको बाय करना है, तो वहां पे आपको जो स्टॉक्स हैं वो मार्जिन देता है, जैसे कि पांच गुना छह गुना आपको कम लगेगा। तो यहाँ पे इस स्टॉक में आपको फिलहाल के लिए तो पांच गुना मार्जिन मिल रहा है। जी हाँ, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं एक सौ चौवन रुपया वाला जो शेयर है वो सिर्फ और सिर्फ आपको इकतीस रुपया में मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे पांच गुना आपको मार्जिन मिल रहा है। इसलिए गाइज यहाँ पे जो मैंने आपको बोला कि आपको अगर इंट्राडे करना है तो स्टार्टिंग में आप सिर्फ और सिर्फ स्टॉक्स में और सिर्फ और सिर्फ एक बार में एक ही कंपनी वाले में करें, मतलब कि आपको ऑप्शन ट्रेडिंग में स्टार्टिंग में नहीं जाना है। और जो वो आप उसमें कब जाएंगे, जब आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस हो जाएगा, आपको पता चलेगा कि बेसिक तरीके से ये काम कैसे करता है, देन उसके बाद आप ऑप्शन ट्रेडिंग में इंट्राडे कर सकते हैं। तो यहाँ पे गाइज आपको चलिए आपको लाइव करके दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे जो इंट्राडे सेलेक्ट कर लिया, आपको इंट्राडे सेलेक्ट करना है। और जैसे कि मैंने आपको बोला कि आप अपने हिसाब से रिसर्च करें जो भी जिसमें भी आपको अब जो है इंट्राडे करना है। मैं सिर्फ एग्जांपल के लिए आपको इस स्टॉक को दिखा रहा हूं। अब उसके बाद यहाँ पे आपको कितने क्वांटिटी में इंट्राडे करना है वो क्वांटिटी आपको यहाँ पे डालना है। जैसे कि मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए अभी एक डाल दिया, यहाँ पे आप जितना चाहे उतना डाल सकते हैं। जैसे अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे गाइज अगर मैं दस डालूं तो दस क्वांटिटी का जो प्राइस होगा वो यहाँ पे आप देख सकते तीन सौ दस रुपया यहाँ पे हो रहा है। मतलब कि गाइज यहाँ पे मैंने आपको बताया कि इंट्राडे में आपको पांच गुना मार्जिन मिलता है। तो अब यहाँ पे इंट्राडे में दस गुन, दस क्वांटिटी का तीन सौ ग्यारह लग रहा है, अगर मैं डिलीवरी सेलेक्ट कर दूंगा तो ये पंद्रह सौ लगेगा, देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इंट्राडे रहने देता हूँ क्योंकि मुझे आपको इंट्राडे सिखाना है। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया और मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए एक शेयर को बाय करूंगा। मैंने यहाँ पे एक जो है शेयर को लिख लिया। अब गाइज अब नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे है मार्केट प्राइस और लिमिट प्राइस। तो ये क्या होता है ये भी समझना बहुत जरूरी है। तो गाइज मार्केट प्राइस का मतलब ये है कि इसका जो अभी मार्केट में प्राइस चल रहा है, जैसे एक सौ चौवन रुपया बीस पैसा, पच्चीस पैसा, पंद्रह पैसा, इस तरह से चल रहा है। तो अगर आप मार्केट प्राइस सेलेक्ट करके बाय कर लेंगे तो इसी प्राइस में बाय हो जाएगा। बट अगर आप चाहते हैं कि यार यहाँ पे अभी एक सौ चौवन चल रहा है, यहाँ पे एक सौ बावन आए या फिर एक सौ इक्यावन आए, एक सौ तिरपन आए, मतलब वन, वन हंड्रेड फिफ्टी थ्री आए, तो मतलब नीचे हो जाए उसके बाद मैं ये परचेज करूं तो वो भी आप कर सकते हैं। बट आप तो देखते नहीं रहेंगे कि कब आया और कब आपने किया, वो फिर से ऊपर चला जाएगा तो आप उस प्राइस में नहीं कर पाएंगे। तो उसी के लिए गाइज यहाँ पे दिया हुआ है लिमिट प्राइस। इस पे अगर आप एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको लिमिट का भी ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं आ चुका है लिमिट प्राइस। अब इससे क्या होगा, आपको अगर एक सौ चौवन जो अभी चल रहा है मार्केट प्राइस, अगर आप चाहते कि इस जो शेयर का दाम एक सौ बावन आए उसके बाद ही मैं परचेज करूं, तो यहाँ पे लिमिट पे सिलेक्ट करके नीचे जो बॉक्स मिलता है यहाँ पे आपको एक सौ बावन सेलेक्ट कर लेना, मतलब टाइप कर देना है।
इसके बाद अगर आप बाय पे क्लिक करते हैं तो गाइज ऑटोमेटिकली आपका जो ये मतलब शेयर है वो इंट्राडे में बाय हो जाएगा बिना कुछ किए हुए। जैसे ही एक सौ बावन में मार्केट प्राइस आएगा ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा, मतलब कम दाम में आप इसको बाय कर पाएंगे। एंड जैसे ही ज्यादा दाम होता है इसको आप सेल करेंगे तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा। तो बस गाइज यही जो है तरीके को यूज करके आप मार्केट प्राइस से कम में कोई भी जो है शेयर को बाय कर सकते हैं, ज्यादा प्राइस होता है उसको आप सेल कर पाएंगे ऑटोमेटिकली। इसलिए यहाँ पे लिमिट प्राइस दिया गया है। तो मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे मार्केट प्राइस में ही रहने देता हूँ ताकि यहाँ पे जो है जल्दी से मैं बाय कर सकूँ, क्योंकि जो लिमिट प्राइस अगर मैं लगाऊंगा तो जब तक लिमिट प्राइस नहीं आएगा तब तक ये बाय भी नहीं होगा, ये चीज ध्यान रखना है। तो यहाँ पे मैंने मार्केट प्राइस रख लिया एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे जो है स्टॉक का जो क्वांटिटी है वो डाल देना है। नीचे एक और बटन आपको दिख रहा होगा ऐड स्टॉप लॉस। तो गाइज स्टॉप लॉस क्या होता है, अब यहाँ पे अभी का जो प्राइस है वो है एक सौ चौवन रुपया, और अगर आपने एक सौ चौवन में खरीदा और आप चाहते यार ये एक सौ तिरपन या एक सौ बावन जैसे ही जाए ये ऑटोमेटिक सेल हो जाए, मतलब मैं कोई भी मतलब क्वांटिटी, एक क्वांटिटी में मैं एक रुपया जो लॉस सह सकता हूँ। तो आप यहाँ पे ऐड स्टॉप लॉस पे क्लिक करेंगे तो आप उस प्राइस को यहाँ पे अगर डालेंगे तो उतना प्राइस होते ही ये ऑटोमेटिक सेल भी हो जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया कि लिमिट प्राइस लगाएंगे तो ऑटोमेटिक बाय होगा और स्टॉप लॉस लगाएंगे तो ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा, मतलब कि आपको ज्यादा लॉस नहीं होगा। तो मैंने स्टॉप लॉस पे क्लिक किया। अब मान लेते हैं यहाँ पे हमने एक सौ चौवन पे खरीदा और हम सोच रहे हैं कि यार एक सौ तिरपन जैसे ही इसका जो प्राइस आए ये ऑटोमेटिक सेल हो जाए, तो हम यहाँ पे लिख देंगे एक सौ तिरपन। यहाँ पे मैंने दोस्तों यहाँ एक सौ तिरपन मैंने लिख दिया एंड उसके बाद मैं बाय पे क्लिक करूंगा तो क्या होगा, जैसे ही एक सौ तिरपन आएगा प्राइस ये ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा और हमें एक रुपया का लॉस होगा। और अगर हमने स्टॉप लॉस नहीं लगाया और ये ज्यादा नीचे चला गया एक सौ बावन, इक्यावन, पचास, उनचास, तो हम मतलब हमें जितना ज्यादा यहाँ पे नीचे जाएगा उतना और लॉस होता ही रहेगा और जब तक हम इससे एग्जिट नहीं करेंगे तब तक लॉस होता रहेगा। इसीलिए स्टॉप लॉस लगाना बहुत जरूरी होता है। तो गाइज जो सबसे इंपॉर्टेंट सारे चीजें थे वो मैंने आपको बता दिया। अब अभी मैं आपको स्टॉप लॉस तो नहीं दिखाऊंगा लगा के, क्योंकि मैं आपको सिर्फ ऐसे ही नॉर्मली दिखा रहा हूँ कि कैसे आप इंट्राडे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक क्वांटिटी डाल दिया, इंट्राडे सेलेक्ट कर लिया एंड उसके बाद यहाँ पे मार्केट प्राइस सेलेक्ट कर लिया। अब सिंपल सा आपको क्या करना है, नीचे बाय के बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैंने बाय के बटन पे क्लिक किया और गाइस देख सकते हैं यहाँ पे बाय ऑर्डर सक्सेसफुली, यहाँ पे हमने जो ये बाय कर लिया है। अब यहाँ पे गाइस मैं डन पे क्लिक करता हूँ एंड डन पे क्लिक करने के बाद हम पोजीशन में आ चुके हैं एंड देख सकते हैं गाइस यहाँ पे जो भी आपको प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो प्रॉफिट लॉस आपको यहाँ पे दिखेगा। सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने कितना क्वांटिटी सेलेक्ट की जो है परचेज किया है, तो एक क्वांटिटी यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक क्वांटिटी मैंने परचेज किया। कितना इसका प्राइस था तो एक सौ चौवन रुपया बीस पैसा में मैंने इसको परचेज किया। और अभी मेरा क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, तो यहाँ से बीच में आप वो चीज देख सकते हैं, जो कि अभी मार्केट दोस्तों एक ही में अटका हुआ है, मतलब बीच में ही एक ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है। नीचे जाएगा तो मुझे लॉस होगा, ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट होगा। मतलब कि एक सौ चौवन रुपया बीस पैसा से नीचे जाएगा तो लॉस होगा, एक सौ चौवन रुपया बीस पैसा से ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट होगा। एंड इसको गाइज आपको एक और स्क्रीन में या फिर आपको चार्ट देखते रहना है ताकि आपको ये पता चले कि यार कि ये ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे इस पे, तो यहाँ से आप चार्ट भी डायरेक्टली देख सकते हैं। इस पे मैं क्लिक करके दिखाता हूँ, देख सकते हैं यहाँ से आप डायरेक्टली चार्ट भी देख सकते हैं। अब मैं बैक जाके यहीं से दोस्तों आपको दिखाता हूँ और मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए यहाँ पे ये चीज कर रहा हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं मुझे अभी माइनस पंद्रह पैसा दस पैसा का लॉस हो रहा है, बट गाइस कोई बात नहीं, मैं आपको सिखाने के लिए इतना लॉस को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से जो है आप इंट्राडे कर सकते हैं। एंड यहाँ पे गाइज मैंने सिर्फ एक शेयर को बाय किया है, तो वो नीचे आपको दिख रहा होगा एक शेयर, और सिर्फ मैंने एक स्टॉक में ही बाय करके रखा है, यहाँ पे सिर्फ एक ही स्टॉक दिख रहा है। आप एक साथ जितने सारे स्टॉक्स में चाहें अलग अलग उतने सारे स्टॉक्स में एक साथ ही आप बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो मैंने सिर्फ एक रखा, मैंने एक पे परचेज किया है, तो यहाँ पे सिर्फ एक यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। तो गाइज इस तरह से जो है आप इंट्राडे में सेलेक्ट करेंगे और अब यहाँ पे ये चल रहा है और ये चलेगा दोस्तों तीन बज के बीस से पच्चीस मिनट तक। और अगर आपने इसको सेल नहीं किया तो ये ऑटोमेटिक गाइज आपका सेल हो जाएगा, और अगर ऑटोमेटिक सेल होता है तो आपको चार्ज ज्यादा लगेगा। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आपको तीन बजे से पहले ही इसको सेल करके निकल जाना है, ताकि जो इसका चार्ज लगता है उतना ही चार्ज लगे, आपको ज्यादा चार्ज ना लगे। तो यहाँ पे इसलिए आपको इंट्राडे में ये चीज ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। तो गाइज यहाँ पे हमने परचेज कर लिया। अब जब तक आप वेट करना चाहें वेट कर सकते हैं, मतलब तीन बजे तक के अंदर तक जितना देर तक चाहें आप उतना वेट कर सकते हैं। एंड तीन बजे से पहले आप चाहे लॉस लॉस में हो चाहे प्रॉफिट में हो, आपको इसको सेल करके निकलना ही पड़ेगा। तो ये गाइस हो गया। और जैसे कि मैंने आपको बोला था कि एक बात का आपको ध्यान रखना कि जिसमें ज्यादा ऊपर नीचे होता है, मैं आपको समझाने के लिए ऊपर नीचे वाला यूज कर ले रहा हूँ। यहाँ पे इसको वॉलेटिलिटी बोलते हैं। तो ये ज्यादा जिसमें रहेगा उसी स्टॉक को आपको इसको परचेज करना है, इंट्राडे में ट्रेडिंग करना है। तो गाइज यहाँ पे मैंने आपको दिखा दिया। अब चलिए इसको एग्जिट कर लेता हूँ। मेरा जो अभी यहाँ पे लॉस हुआ है वो माइनस पंद्रह और बीस पैसा का लॉस दिख रहा है। अब एग्जिट करने के लिए, इससे बाहर निकलने के लिए आपको सिंपल सा एग्जिट ऑल पे नीचे क्लिक करना है। एंड जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे गाइज, आपको नीचे दोस्तों यहाँ पे मैं एग्जिट ऑल को सेलेक्ट हटा देता हूँ और मैंने वैसे भी एक ही सेलेक्ट किया, मैं एग्जिट ऑल पे क्लिक करता हूँ। और जैसे ही मैंने इस पे क्लिक किया, देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो स्टॉक है, जो मेरा इंट्राडे का ये शेयर था, वो यहाँ पे सेल हो चुका है। एंड गाइज यहाँ पे मैं रिफ्रेश करके आपको दिखाता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे सेल हो चुका है और मैं माइनस पंद्रह पैसे में मैंने अब सेल करके आपको दिखा दिया। अगर मैं यहाँ पे अगर मुझे वेट करना होता तो मैं अगर वीडियो नहीं बना रहा होता तो मैं वेट करता और मैं प्रॉफिट में इसको एग्जिट करता, बट मुझे आपको दिखा रहा था तो मैंने यहाँ पे जल्दी से ये सेल कर दिया। तो इस तरह से गाइज आप जो है कोई भी स्टॉक्स में इंट्राडे यहाँ जो है ट्रेडिंग कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको बोला कि अगर आपको ऑप्शन ट्रेडिंग में करना है इंट्राडे तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगी, तो उस वीडियो को आप वेट कीजिएगा। फिलहाल आप कोई भी स्टॉक में इस तरह से intraday trading कर सकते हैं और एक ही दिन में आपको इसको खरीदना है और एक ही दिन में इसको सेल कर देना है।
तो गाइज आई होप कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कैसे आप कोई भी स्टॉक में और जो है कोई भी दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन के अंदर intraday trading कर सकते हैं। एंड जैसे कि मैंने आपको बोला कि आपको नेक्स्ट वीडियो का वेट जरूर से करना है, और अगर आपको जाना, आप जानना चाहते हैं कि यार कोई भी हम शेयर को लॉन्ग टर्म के लिए कैसे खरीद सकते हैं और कैसे उसको होल्ड कर सकते हैं, तो उसका भी वीडियो मैंने पहले बना रखा है अपने चैनल पे, तो आप हमारे चैनल पे जाके दोस्तों उस वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको दिखाऊं तो देख सकते हैं यही वो वीडियो है, आप इस वीडियो को देख सकते हैं कि कैसे आप लॉन्ग टर्म के लिए कोई भी शेयर को बाय करके उसको होल्ड कर सकते हैं। तो गाइज आई होप कि आपको वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव एंड हेल्पफुल लगी होगी, तो वीडियो को जरूर से लाइक शेयर कीजिएगा गाइज, एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिएगा। आपका सपोर्ट मुझे बहुत ही मोटिवेट करता है और मैं ऐसे ही आपके लिए इन्फॉर्मेटिव एंड नॉलेजेबल videos लाता रहता हूँ। तो चलिए गाइज मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।